दोस्तों, जैसे कि आजकल सभी जो है स्मार्टफोन यूज़ करते हैं, तो आज जो है मैं आपको आपके स्मार्टफोन के कुछ ऐसे हिडन फीचर्स के बारे में यहाँ पे बताऊंगा जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। और दोस्तों, ये ऑप्शन जो है आपको developer option पे मिलेंगे। जो आपका hidden feature होता है आपके फ़ोन में, वो उसी सेटिंग में जाके ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो वो कौन से फीचर्स हैं और आप उन फीचर्स का काम क्या है, पूरा आपको मैं यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा। और दोस्तों, अगर आप जो है कोई सी ब्रांड का डिवाइस यूज़ करते हैं तो वीडियो यहाँ पे देखते रहिए। तो ये आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ये हिडन फीचर्स हैं, कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं है, तो वीडियो को स्किप मत करना। और दोस्तों, अगर आप चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए इस वीडियो को अब हम जो है स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम जो है developer option को यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे, उसको यहाँ से निकालेंगे, ठीक, कहाँ पे है। मेरे फोन में तो ऑलरेडी यहाँ पे शो हो रहा है developer option, यहाँ देख सकते हो, लेकिन आपके फोन में शो नहीं हो रहा होगा तो आपने इसे लेके कैसे आना है। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास Xiaomi का mobile है, MI का mobile है, तो आपको ये ऑप्शन कहाँ पे मिलेगा, ठीक है। पहले तो आपने अबाउट फोन का तो ऑप्शन हर एक डिवाइस में मिलता है, आपने अबाउट फोन पर ले जाना है, फिर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे जाना है, ठीक है। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में चले गए, फिर आपका एक बिल्ड नंबर नाम का एक नंबर रहता है। अगर आपके पास MI का डिवाइस है तो MI number होगा या MI version होगा, कुछ इस तरह का होगा फिर, ठीक है। आपने यहाँ पे सेवन बार क्लिक करना, one two three four five six seven, ठीक है। सेवन बार क्लिक करने के बाद ये पासवर्ड मांगेगा या पैटर्न मांगेगा, आपने डालना है, फिर आपका ये developer option जो यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर आपके पास MI का डिवाइस है तो आपने एडिशनल सेटिंग नाम की एक सेटिंग है, वहां पे जाना है, वहां पे आपको developer option जो है देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब हो गया हमारा developer option यहाँ पे शो हो गया, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, चलिए अब हम जो है developer option को ओपन करते हैं यहाँ से, ठीक है, कर दिया। फिर फिर आपने यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे कुछ ऑप्शन शायद मुझे भी डीपली नहीं पता है, लेकिन अगर आपको पता है, अगर आपको नहीं पता है उस ऑप्शन के बारे में तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं उस ऑप्शन को लेके, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट दो तीन फीचर्स जो है वो यहाँ से उठाऊंगा, ठीक है, ध्यान से देखना यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा जो फीचर आता है, ठीक है, पहले आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन जो है यहाँ पे आपने फाइंड आउट करना है वो कौन सा है, ठीक है। ध्यान से देखिए यहाँ पे सबसे पहला फीचर था हमारा वायरलेस डिस्प्ले सर्टिफिकेशन। तो आप देख सकते हो नेटवर्किंग वाले ऑप्शन पे आ गया ये, मतलब कि नेटवर्किंग वायरलेस हो गया। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है वायरलेस डिस्प्ले सर्टिफिकेशन। दोस्तों ये ऑप्शन आपके ऑन में ऑफ रहता है, ठीक है। अगर आप इसे ऑन करेंगे तो क्या होगा, इससे जो है अगर आपके फ़ोन में वायरलेस डिस्प्ले का ऑप्शन दिया है, जैसे कि अगर आपका डिवाइस जो है वाईफाई के थ्रू किसी नेटवर्क से कनेक्ट होता है, किसी अनदर डिवाइस से कनेक्ट होता है, जैसे कि टीवी हो गया आपका, टीवी में कि आजकल जो है टीवी के साथ आप स्क्रीन मिररिंग कर सकते हैं, मतलब कि वायरलेस डिस्प्ले आप शेयर कर सकते हैं। तो इसको अगर आप ऑन करेंगे तो आपका ये जो डिस्प्ले शेयरिंग का ऑप्शन है वो आपको फटाफट शो हो जाएगा और ऑटोमेटिकली आपका जो फीचर है ये कनेक्ट हो जाएगा। आपको ऑप्शन ढूँढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको जब जैसे ही आप टीवी का जो वाईफाई है ऑन करेंगे, वैसे आप अपने फ़ोन का डिस्प्ले ये वाला ऑन करेंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली वहाँ पे स्क्रीन मिररिंग करना स्टार्ट कर देगा और आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली वहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा, वो भी सर्टिफिकेशन के थ्रू, मतलब कि बिल्कुल सिक्योरिटी के साथ। कोई भी आप, आपका कोई डाटा लीक नहीं हो रहा है, कुछ भी। फॉर एग्जांपल आपका फ़ोन अगर किसी और डिवाइस के साथ कनेक्ट होता है तो क्या होता है, आपका आपका डाटा भी शो हो सकता है वहाँ पे, लेकिन ये पूरी सिक्योरिटी के साथ वहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये तो हमारा पहला फीचर था, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट फीचर के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट फीचर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना है यहाँ पे, ठीक है। वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है डिफॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पे आप क्लिक करते हैं, ठीक है। इस ऑप्शन का जो है आप बहुत ही कम यूज करते हैं, जो कम कंप्यूटर लैपटॉप यूज करते हैं तो वो इस चीज़ का ज़्यादा यूज़ करते हैं, लेकिन हम जो है आम लाइफ में इस चीज़ का यूज़ नहीं करते हैं। लेकिन अगर आप जो है इस चीज़ का यूज़ नहीं करते हैं तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे चार्जिंग फ़ोन ओनली पे ही रखना है। इससे क्या फ़ायदा होगा, जब आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाते हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल अपना फ़ोन आपने चार्जिंग पे लगा दिया तो वो भी आपका यूएसबी ही है, ठीक है, यूएसबी ही है। तो आप, आप सोचते हैं कि यहाँ पे कोई भी ऑप्शन चूज नहीं है तो आपका यूएसबी जो है ट्रांसफर फाइल एंड्रॉइड ऑटो पे भी काम करेगा, यूएसबी टेथरिंग पे भी काम करेगा, एमआईडीआई ट्रांसफर पे भी काम करेगा, ट्रांसफॉर्मिंग इमेजेस पे भी काम करेगा। मतलब कि आपको प्रॉपर करंट जो आपको फ़ोन को नहीं मिल पाएगा। अगर आप चार्जिंग फ़ोन ओनली पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन को प्रॉपर करंट मिलेगा और आप अपने डिवाइस को फास्ट चार्ज कर पाएंगे और आपकी बैटरी भी काफ़ी टाइम तक चलेगी। ये फीचर आप इसका यूज़ कर सकते हैं फास्ट चार्जिंग के लिए, ठीक है। तो इतना भी फास्ट नहीं होता है, लेकिन कुछ हद तक जो है इंप्रूवमेंट हो जाते हैं। आप इसे ऑन ही कर दें, चार्जिंग ऑन फ़ोन ओनली पे रख के, ठीक है। बाकी अगर आप कनेक्ट करेंगे तो उसको आप हटा के रख सकते हैं अपने हिसाब से। ये तो हमारा सेकंड फीचर। उसके बाद हम नेक्स्ट फीचर के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं यहाँ पे जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, तो देखते रहिए यहाँ पे वीडियो। दोस्तों एक फीचर हमको बहुत बढ़िया लगा, वो है हमारा यहाँ पे देखते हो ऑलवेज शो क्रैश डायलॉग। मतलब कि इसको आप ऑन कर देंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, अगर आपके फ़ोन में कोई ऐप जो है क्रैश होती है, आप कोई काम कर रहे हैं या फिर आपकी कोई इंपॉर्टेंट फाइल जो है बैकग्राउंड में रन कर रही है, अगर वो क्रैश हो जाती है तो आपको जो है स्क्रीन पे पॉपअप नोटिफिकेशन यहाँ पे मिल जाएगा कि भाई आपकी ये वाली एप्लीकेशन जो है काम करना बंद कर दिया इसने, इसको फटाफट इसको जो है रिज्यूम कर दें या फिर दोबारा से इसे ओपन कर लें। तो ये ऑप्शन इसी के काम आता है, तो आप इस फीचर का भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो और ये फीचर आप बताइए, force allow apps on like external, मतलब कि अगर आप कोई एप्लीकेशन यहाँ पे अपने फ़ोन पे डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, तो आपका फ़ोन जो उसे फोर्स करेगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपके memory card, external memory card में ही रहे, उसकी फाइल्स आपके फ़ोन की मेमोरी को कवर ना करे, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी आप यूज़ यहाँ से कर सकते हैं। आपको developer option पे हर एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, बहुत ही बढ़िया सिस्टम है यहाँ पे, ठीक है। Restrict SMS and call log access only, allow default phone and messaging app to access call and messaging history. ये भी आपकी सिक्योरिटी को लेके है, आपके एसएमएस, आपके कॉल्स जैसे कि आपके फ़ोन पे आते हैं। कई बार क्या होता है आपके फ़ोन पे कोई ओटीपी आता है तो क्या होता है कि कई बार वो ओटीपी आपके फ़ोन को हैक कर लेता है, आप उस ओटीपी को, या फिर आप कोई लिंक आ जाता है आपके फ़ोन पे तो आप उसे ओपन करते हैं तो उसको हैक, आपका फ़ोन को हैक कर सकता है कोई भी। तो आप इन सभी को ये रिजेक्ट कर देगा, रिस्ट्रिक्ट कर देगा। तो ये ऑप्शन भी यहाँ पे आप ऑन कर सकते हैं। तो ये थे कुछ फीचर्स, बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बना दूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं ये, जिनका बताना आपके लिए बहुत ज़रूरी था। तो ये थी आज का वीडियो, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।